भागलपूर रेलबे स्टेशन पर यात्रियों की भीड़ को नियंतरित करने और उन्हें जागरुक करने के उद्देश से एक विसेस जागरुकता कारिक्रम का आयोजन किया गया इस कारिक्रम का नेतृत्व भारत स्काउट और गाइड भागलपूर की टीम दोरा किया गया जिसमें परवीन कुमार जा और बिपीन कुमार सिंग सामिल थे कारिक्रम में स्काउट्स, गाइड्स, रोवर्स और रेंजर्स ने सक्रिय भूमिका निभाई और अपनी सेवाये परदान की माल्दा डिवीजन के ADRM, मनीश कुमार गुपता और भागलपूर रेलवे स्टेशन के अन्याधिकारियों ने बच्चों के प्रियासों की सराना की और उनके उज्वल भविस्त की काम ना की वहीं इस कारिक्रम की सपलता में पर्मुक योगदान देने वालों में स्काउट ट्रेनर परदीप कुमार कसेरा, रोवर सिभम कुमार, स्काउट आयदत कुमार, अविनास कुमार, सरमा, श्वनी कुमार, रोसन खातुन, स्वेता कुमारी और सिमरन सामिल थे बागरपूर बाइपास थाना चेतर अंतरगत पिस्ता चौक से गुमसुदा लड़के को बरामत किया गया है, पुलिस दोरह दी गई जानकारी के अनुसार ये लड़का गया जिले का निवासी है, जिसका नाम विसाल कुमार सिंग, पिता का नाम अविनास कुमार सिंग, औ वहीं जानकारी के मुताविक उसने आठ तारीक को गया से अपने माता पिता से जगड़ा कर साइकल लेकर घर छोड़ दिया था, जिसके बाद वह भागलपूर होते हुए वह अपने चाचा के पास बाका जा रहा था, हलाकि बताया जा रहा है कि उसके मानसिक इस्तिती ठीक नहीं है, वहीं पुलिस ने लड़के के घर वालों को इसकी सूचना दे दी है, वहीं देर साम विसाल के चाचा भागलपूर पहुंचे जिसके बाद बच्चे को सुरक्चित घर वापस भेजने की व्यवस्ता की जा रही है जाने के बादाय के लिए तो अभी आप लेके जा रहा है तो क्या लगता हूं कियूं आया था इसलिए बाबादादी एक बादादी का प्रिया पोता है एसे याद में आ गया हुआ कि देखने के लिए। क्या नाम था उनका, लड़का का। लड़का का नाम का। लिशाल कुमाट से नाम अच्छा यानि कि अभी आप ले के जा रहे हैं। कैसा लग रहा है, ठीक लग रहा है। आपके सायोग से बहुत बहुत धन्वा राश्पुत ब्रामन के अब यहां पर लाएब बड़ी खुशी हुए कि रात में खाना ना खाया भूले बच्छा भूखा है अब इनको कहा लेके जाएगा लड़का अभी बाका विशन पर अच्छा तो आपका पूरा परिचाए मेर चित्रों में बड़ी सफलता मिली है खरीक थाना चित्र के नरकटिया इस्तित बांध की और जा रहे एक संदिक्द व्यक्ति को गस्ती के दोरान रोका गिया पुलिस को देखते ही वो भागने का प्रियास करने लगा लेकिन पुलिस टीम ने पीछा कर उसे पकड़ लिया त पुलिबारी और मारपीट की गटना को अंजाम देने वाले दो आरूपियों को पुलिस ने 24 गंटे के अंदर गिरफतार कर लिया इन अभ्यक्तों की पाचान महसपुर्निवासी गौतम रविदास और सोनू रविदास के रूप में की गई है प्रिसवारता के माद्यम से ग अवस्यक करवाई करते हुए हम अपने दलबल के साथ रोड में अभिया रोड में चेकिंग लगाए हुए थे तभी सुचना के आलोग में एक लड़का आया जो पुलिस पाटी को देकर भाग रहा था उसको हम लोग सक्क्याधार पर पकड़े उसके पास से एक देशी पिस त्यार दूरदान अपराधी है दिमाच शेतर का उसी के पास देने जा रहा था दो पक्षों में मार्पिट वी जिसमें गोली वारी भी की गई जिसमें महश सा जख्मी हो गए थाना ध्या धंडापुर के द्वारा परित करवाई करते हुए जख्मी को इलाज के लिए स्प नगचिया पुलीस जिले के समाइलपूर थाना चेदर के बिनोवा गाउं से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक व्यक्ति को कट्टा लेकर खेत के मोड पर बैठे देखा जा सकता है रिपोर्ट्स के अनुसार ये व्यक्ति सफेज चादर के नीचे भी हतियार छिप पाए हुए है और पुलीस परसासन का कोई डर महसूस नहीं करता है उक्त व्यक्ति की पाचाहन बिनोवा गाउनिवासी रतनमंडल के रूप में हुई है जिसके किलाब पहले भी कुछ मामले दर्ज बताये जा रहे हैं अस्तानिय ग्रामिनों ने ये वीडियो की पुष्टी सिल्क टी भी नहीं करता है भागलपूर में कुल देवी का जनमुत्सव बड़े हरसोल लास के साथ मनाया जा रहा है इस अबसर पर 108 मीटर लंबी चुनरी के साथ भब बेशोबा यात्रा निकाली गई जिसमें 50 निसान बेश सामिलते द्रसल या आत्रा बुदिया गली से प्रारम्भोकर कोतवाली चौक, स्टेशन चौक, वेराइटी चौक और खलिफावाग होते हुए ब्रामन मंडल में पहुँच कर संपन्न हुई कारकरम में हज्जारों सरधालों ने भाग लिया जिन में रानी गंज, नमगचिया, टाटा और सूरत से आए भक्त सामिल थे यह जन मुझसब पिछले चोव वर्सों से निरंतर मनाया जा रहा है विशेस बात यह है कि इस उत्सब के लिए 108 मीटर लंबी चोनडी विशेस रूप से सूरत से मंगाई जाती है